तो एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आज के इस Update Box के एक और नई वीडियो में। तो आज हम लेके आए हैं आप सबके लिए हॉलीवुड की छह ज़बरदस्त Hacking पे बनी Movies और हाँ, इस लिस्ट की लगभग सभी Movies हिंदी में डब्ड है। तो फिर बिना वीडियो को स्किप करे पूरा देखे और बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं आज का ये video. Number six dark web Cicada three three zero one बारह मार्च 2021 में ये एक एक्शन कॉमेडी थ्रिलर मूवी है और इस मूवी के डायरेक्टर है एलन रिचसन। ये एक 2012 में इंटरनेट पर Cicada three three zero one puzzle game की स्टोरी के ऊपर बनी मूवी है। और अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसकी स्टोरी शुरू होता है कॉनर नाम के एक हैकर से, जिसे एक दिन अपने कंप्यूटर में सिकाडा थ्री थ्री ज़ीरो वन का एक फाइल मिलता है, जिसके बाद वो सिकाडा थ्री थ्री ज़ीरो वन का पीछा करने लगता है। अब उसके बाद क्या कुछ होता है ये सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। वैसे तो ये मूवी इंग्लिश लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, अगर आप चाहो तो इस मूवी को अनऑफिशियली हिंदी डब्ड वर्जन में भी देख सकते हो। और इस मूवी को आई एम डी बी की तरफ से रेटिंग मिला है five point zero out of ten और वहीं सेवेंटी टू परसेंट गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। नंबर फाइव ब्लैक हैट आठ जनवरी 2015 में आई ये एक एक्शन क्राइम थ्रिलर मूवी है और इस मूवी के डायरेक्टर है माइकल मन। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसकी स्टोरी शुरू होता है कुछ ऐसे हैकर से जो चाइना के चाइवान नाम के एक पावर प्लांट को हैक करके उसे उड़ा देते हैं और साथ ही अमेरिका के फाइनेंशियल मार्केट को भी हैक कर लेते हैं, जिसके बाद अमेरिका और चाइना के कुछ एजेंट्स मिलकर उस हैकर को ढूंढ के पकड़ने के लिए निक नाम के एक हैकर की मदद लेते हैं, जो कि जेल में पंद्रह साल की सज़ा काट रहा होता है। अब उसके बाद क्या कुछ होता है ये सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। और इस मूवी को आई एम डी बी की तरफ से रेटिंग मिला है five point four out of ten और वहीं सिक्सटी सेवन परसेंट गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। नंबर फोर गेमर चार सितंबर 2009 में आई ये एक action science fiction thriller movie है और इस मूवी के डायरेक्टर है मार्क नेवल्डीन और ब्रायन टेलर। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसकी स्टोरी शुरू होता है फ्यूचर में 2034 से, जहां पे कैन नाम का एक ऐसा गेम डेवलपर जो एक ऐसा गेम बनाता है जिसमें गेम के प्लेयर कोई कंप्यूटर कैरेक्टर नहीं बल्कि एक जीता जागता इंसान रहता है और उन इंसान को कोई और कंट्रोल करके गेम में जो चाहे वो कर सकता है, जी टी ए फाइव की तरह। और वो लोग उन प्लेयर्स को कैसे कंट्रोल करते हैं और अब उसके बाद क्या कुछ होता है ये सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। और इस मूवी को आई एम डी बी की तरफ से रेटिंग मिला है five point eight out of ten और वहीं सिक्सटी एट परसेंट गूगल यूजर्स ने लाइक किया है।
नंबर थ्री अनट्रेसेबल 25 जनवरी 2008 में ये एक क्राइम मिस्ट्री थ्रिलर मूवी है और इस मूवी के डायरेक्टर है ग्रेगरी होबलेट। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसकी स्टोरी शुरू होता है जेनिफर से, जो एफबीआई के लिए काम कर रही होती है, लेकिन उसकी लाइफ में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम तब आती है जब किल विद मी नाम के एक वेबसाइट पर एक हैकर लोगों का किडनैप करके ऑनलाइन स्ट्रीम करके बेरहमी से मर्डर करने लगता है और एफबीआई भी कुछ नहीं कर पाते हैं। अब वो हैकर कौन है और वो ये सब क्यों कर रहा होता है, ये सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। और इस मूवी को एमडीबी की तरफ से रेटिंग मिला है 6.2 आउट ऑफ 10 और वहीं 81% गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। नंबर टू स्नोडेन 16 सितंबर 2016 में आई ये एक बायोग्राफी क्राइम ड्रामा मूवी है और इस मूवी के डायरेक्टर है ओलिवर स्टोन। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसकी स्टोरी शुरू होता है एडवर्ड स्नोडेन नाम के एक हैकर से, जो सीआईए के लिए काम करता था और एक दिन वो नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के हाईली क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को लीक कर देता है। अब वो ऐसा क्यों करता है और कैसे करता है, ये सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। वैसे तो ये मूवी इंग्लिश लैंग्वेज में ही अवेलेबल है और इस मूवी को एमडीबी की तरफ से रेटिंग मिला है 7.3 आउट ऑफ 10 और वहीं 88% गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। तो अब अपने अगले और आखिरी Movies की तरफ बढ़ने से पहले एक बात मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो। और हाँ, मैंने इन सभी Movies की डाउनलोडिंग लिंक से नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Number one the girl with the dragon tattoo 20 दिसंबर 2011 में आई ये एक क्राइम ड्रामा मिस्ट्री मूवी है और इस मूवी के डायरेक्टर है डेविड फिंचर। अगर इस मूवी की स्टोरी की बात करें तो इसकी स्टोरी शुरू होता है मिकाइल से, जो कि एक जर्नलिस्ट होता है और वो अपने एक गलती की वजह से अपना सब कुछ खो देता है और एक दिन उसे एक फैमिली के 40 साल पुरानी लापता लड़की की मिस्ट्री सॉल्व करने का काम मिलता है, जिसके बाद वो उस केस को सॉल्व करने के लिए एलिजाबेथ नाम के एक हैकर की मदद लेता है। अब उसके बाद क्या कुछ होता है ये सब जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। और इस मूवी को एमडीबी की तरफ से रेटिंग मिला है 7.8 आउट ऑफ 10 और वहीं 90% गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और हमें कमेंट करके बताएं कि इनमें से आप कौन सी मूवी देखने वाले हो। और हाँ, इस चैनल पे Movies वेब सीरीज से रिलेटेड वीडियोस आते रहेंगे, इसलिए आप सब भी इस चैनल पे आते रहें।